ये कहना के कोई समभिधान का एक्सपर्ट है ये तो अपने आप में एक वह बड़ी बात कुए कि मैं तो अपने आपको समभिधान गे चाग्रमान नहीं है और इतना मैं बढ़ता हूँ सुमेथान को उसमें मैं ये मानता हूँ कि अगर ये वीवराव को अमबेटर जी इसके साथ जोड़े हुए नाव होते हैं और उनकी जगह कोई अगर हायर कास्ट का ये अडवांस होता कास्ट भाई तो जो सेफगार्ट्स इसमें रखे गए हैं कॉस्टुशन में बेरे स्टाट लोइंग प्रॉम आर्टिकल 14 जोगे समानता का दिकार में और इसको आगे रिकर जाता है अर्टिकल 15 और 16 क्योंके आर्टिकल 14 अगर आप उसको से फखेलिक आर्टिकल 14 को देखते हैं तो बोलता है कि सरकार किसी भी वेक्ति को कानून के समान कानून के समक्ष समानता से बंचित नहीं करेगा कि अब इसके अगर सिर्फ शब्दों में जाए तो पता चलेगा कि ऐसा लगता है कि जैसे मचली को और चिडिया को दूनों को समान तौर पर कहा जाए कि पर तूल के दिखा दो समानता नहीं है इस समानता को हम मैथमेटिकल तर्म में समझते हैं अगर आप असमान लोगों के पीच में इस समानता लेकर के आएगे तो मेरी इसमझ में उससे ज्यादा बड़ा असमान वैवाहर कुछ नहीं समान लेकर करते हैं तो समान वोसे पीच में इक जैसा उनके पास संसाधन है एक जैसा उनका द्रीटमेंट आप देटे आप अप मशली को मशली से कंप्यर करते हैं विडिया को इच्छ बेचापते तो इसलिए हमारे पास वो प्रोविजन्स हैं इसको हम लोग बोलते हैं एफर्मेटिव एक्षन जो इस्टेट लेगा ताकि जिन लोगों को उनका इतिहास अगर आप देखें तो वो बंचित रहे तभी कुछ ले रहे उनको उन लोगों के साथ कंपेर अगर करना पड़े कि जिनके पास अपुछ था शुरू से तो कम से कम कुछ उनको रियायत दी जाए वो आपको मिलेंगे आर्टिकल 16 में और सत्राव बंद्रा में और 16 में जिसमें के सरकार के पास ये अधिकार दिया गया है कि वो शड्यूल ट्राइक्स को प्रुमोट करने के लिए और उनके वेलपेर के लिए प्रोविशन्स लेकर के आए यही आता है आपका रिजर्वेशन मैं आपके साथ एक पास ये करना चाहता था कि जो तीन तलाग वाला केस था इसमें मैं इस लेडी को तीन तलाग नहीं गई थी उसके अस्मेंड को रिप्रेजन कर रहा था सुप्रिंपोर्ट में और जो बैच उसको सुन रही थी उसमें पांच वांड़िवल जजिस्त गे पांच मेजर रिलीजन से लिए गए थे उसके अंदर हमारे उसमें की जो नुक्रे ने आजीश थे भारत के इसकी सहर्ट थे वो सिख थे रोइंटन फली नारिमन साहब पार्सी जोजब साहब इस्टरजू यूजयलिद साहब हिंदू और एक हमारे मुस्लिम जश्त थे इसने नहीं कहाता कि वो काई जैसी बनाई जाए जाए इसके अंदर अलग लग बांच मजबों के जजिस्त गूंग वो बैंच इसलिए कॉंसिटिउट करी गई थी ताके नियाए सिर्फ वो नहीं ये भी दिखे के नियाए हुआ है ताके अगर इसी पक्ष के साथ न्यायपारी का जाए या उसे खिलाब जाए उसके पास कहने के लिए ये नहों के साथ मेरे मजब को उन्होंने कंसिडर नहीं करा कि इसलिए वो पार जज़िस उस बैंच में रखे करें अब मेरे सामने सवाल यह आता है कि वो जो आपके सुप्रीम कोट के और रिभी सुप्रीम कोट के जज्जमेंट्स हैं जो के आपके रिजर्वेशन से मुतालेक हैं उसकी फैंच में कभी ऐसा हुआ है अभी आपने देखा है कि जस्टिस सिर्फ हुआ ना वो दिखा भी हो के हुआ है यह सवान आपको अपने से पूचके उसका अक्तर भी आपको पुछ से देखा एक बार जो पर आपस और बोलना चाह रहा था हूँ यह एक मेरे सुनने में आया अभी एक और रिट कोई फाइल करी गई जिसमें कॉंट्रोवर्सी है मीना और मीना के बीच में यह इस तहां के और में किसिस जो के आपके अधिकारों पर प्रभाव डाते हैं क्या आप उसमें पार्टी बनने के लिए कभी आपने कोशिश करी है आप खुद अपने अधिकार को अगर नहीं बताएंगे गोड को यह अपना पक्ष नहीं रखेंगे उसके पाद अगर कोई जिज्मेंट आता है तो उसको आप इसालेंगे पिर आप कहेंगे कि हमारे इसलिए मैं आपको उसे इतनी राय दूंगा कि पॉलिटिकल पार्टिसिपेशन के लिए आपने बहुत सुन लिया जो हिस्टोरिकल एस्पेक्स हैं उसपर भी आपको बहुत सारे व्याख्यान मिल गए मेरी तरफ से मैं छूटी से राय यह दूंगा कि न्याय पालिका के सामने जो भी ऐसे मुद्दे जाते हैं जिनका तालुक आपसे है वो चाहिए सामने हो या आगे आने वादा हो उन मुद्दों में अपना पार्टिसिपेशन तो कीजे उसमें कम से कम एप्लिकेशन लगा करके एंट्री दो कीजे आप कहिए तो सही कि हमारा पक्ष यह है हमारा सुनने के बात न्याय पानिका डिसाइड करें जो भी करना है आप लोगों ने काफी सुन दिया बहुत सारे जो मुझसे पहले वक्ता आये उन्होंने काफी लंबा व्यक्ष्यान दिया मैं आप लोगों का नदवाद नहीं है मैं आप से सिर्फ इतना बोड़ूँगा कि मैं आपके साथ हूं जितना कुछ मुझसे बन पड़ेगा इतने कम समय में आप लोगों को इतनी अच्छी तरह जोड़ा और इस एक प्लैट्फॉर्म पर खड़ा करा है जॉन एरिया एक मशूर शायर है उनके एक शेर से मैं अपनी बात ततम करूंगा कि हक मांगना तोहीन है हक छीन लिया जाए मैंने वह लोगा छीनिये मगर कम से को मांगिये तो अधालत में अगर कहीं पर कोई भी ऐसा केस है जिसमें प्रभाओं बढ़ सकता है आपके अधिकार पर उसमें पार्टी तो बनिये अगर आप इतना भी नहीं करेंगे तो आपको सिर्फ पॉलिटिक्स जहां तक लेकर जाएगी वो लेकर जाएगी मकर न्याय पाले करेंगे वहां पर आपको अपनी बात करिए तो अपने हाग को आप चाहें जीने ना मकर उसकी लिए खड़े तो हो जैने झाल झाल